हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में जेट परीक्षा, आप देखिए जेट का मतलब क्या होता है, आप सीधे असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हो इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद। अब बात कर लेते हैं कि JET Exam कौन बच्चे दे सकते हैं, तो इसके लिए देखिए सीधा सीधा तरीका है कि अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। याद रखिएगा पीजी में 55% जो है रिक्वायर्ड होता है, बट कुछ जो जैसे ओबीसी हो गई या फिर एससी एसटी हो गई या फिर अदर स्टेट, हर स्टेट में जो है इसकी वैल्यू अलग अलग रखी जाती है। तो झारखंड सरकार इस पर क्या रुख अख्तियार करती है तो ये सरकार के ऊपर ही डिपेंड करता है। इसकी नियमावली भी निकली थी, शायद मैंने पाँच या छः महीने पहले भी उसकी वीडियो जो है अपलोड करी थी आपके सामने कि ये रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं टू बी प्रिसाइज बताऊं तो उस समय झारखंड के सीएम चंपई सोरेन जी थे, तो उनके समय में जो यह एग्जाम लगभग लगभग आई आई रिपीट ऑलमोस्ट जो है ये चीज़ें होने ही वाली थी, लेकिन एन वक्त पे हेमंत सोरेन बाहर आ गए और फिर ये एग्जाम पे ग्रहण लग गया। अब बहुत सारे लोग जो है बोल सकते हैं कि मैं बायस हूँ, हेमंत सोरेन के खिलाफ मुझे बोलना होता है इसलिए मैं ये सारी बातें बोलता हूँ। तो आप लोग को भी पता होगा कि पाँच से छः महीने पहले जो है इस तरह की चीज़ें हुई थी झारखंड में, और आप उस टाइमलाइन में जाकर वीडियो को भी देख सकते हैं। लगभग लगभग सभी चीज़ें फाइनलाइज हो गई थी, नियमावली बन गया था, कैबिनेट से पारित हो गया था, बट एन वक्त पे जो है पलटी मार दी गई। अब देखिए जो लोग नए हैं उनके लिए क्या खबर है और आज की न्यूज़पेपर की खबर क्या है, एक्चुअली ये कल की न्यूज़पेपर की खबर क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। जेट का एग्जामिनेशन पास करने के बाद सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं बल्कि आपको पीएचडी में भी एडमिशन के लिए जो है सुविधा मिलेगी। उसके बाद आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी अगर आप पीएचडी कर रहे हो तो। तो ये एग्जाम पास करना बहुत ज़रूरी है। और सिर्फ पीजी, देखिए बीएड वाले की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, बीएड करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। आप अगर सिर्फ पीजी 55% या फिर सरकार जो भी जो है आई मीन जो भी स्टैंडर्ड सेट करती है 50% का भी, तो आपका काम बन जाएगा। और जो लोग असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं, नेट क्वालिफाई नहीं हो रहा है, तो JET Exam देकर वो आगे बढ़ सकते हैं। एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो बताना कि देखिए नेट से आप दूरी बनाना चाह रहे हो, नो प्रॉब्लम, नेट से आप दूरी बना लीजिए, लेकिन नेट के syllabus से दूरी बिल्कुल मत बनाएं। मैंने नेट के syllabus पेपर वन का syllabus आप लोगों के साथ डिस्कस किया हुआ है, प्लीज जाकर उसे देख लीजिए, काम आपका बन जाएगा। मैं लिंक जो है Description बॉक्स में डालने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, नेट का syllabus आपको मिल जाए। पेपर वन का वही जेट का भी syllabus रहेगा। देखिए जेट के बारे में भी देखिए एक्चुअली बिहार में भी बेट का एग्जामिनेशन के बारे में बातचीत की गई है, लिंक मैं Description में डाल दूंगा बेट नोटिफिकेशन के नाम से, और जेट syllabus के नाम से भी मैं नोटिफिकेशन आप लोगों को दे दूंगा। तो देखिए आराम से जाकर के नेट के syllabus को पढ़िए। और एक तरीका क्या है तैयारी करने का, P Y Qs previous year question paper को ध्यान से पढ़ें, आपका काम बनेगा। नेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखें, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा लो होगा जेट में, सेट में, कहीं भी छत्तीसगढ़ में ये जो है टीचिंग परीक्षा होती है तो उसको कम कर लिया जाता है, बट syllabus आपका सेम रहने वाला है। तो असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए देखिए यहाँ पर क्या बातें हैं और क्या खबर है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। देखिए क्या क्या इससे काम लिया जा सकता है इस एग्जाम को पास करने के बाद। तो देखिए जेट का डेट नहीं, यानी कि डेट जो है अनाउंस नहीं की गई है। जिले में प्रतिवर्ष तीन से चार हजार विद्यार्थी मास्टर्स में जो है उत्तीर्ण हो रहे हैं। अब देखिए झारखंड में हो क्या गया है ना कि घंटी आधारित या नीड बेस्ड जो है टीचर की बहाली हो रही है। इस वजह से जो है जेट वगैरह के जगह पे बायलैटरल एंट्री की कराई जा रही है। अगर आपके पास नेट क्वालिफाइड हो आप या फिर किसी अदर स्टेट से सेट पास किया है तो भी आप यहाँ पे टीचर आई मीन सीधा असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। इस तरह से जो है झारखंड में पहली बार 2007 में जो है ये जेट की परीक्षा हुई थी। अब यहाँ से मैं आपको खबर दिखा देता हूँ। देखिए क्या क्या आपको जो है जेट की सुविधा यानी आपको जो है प्रेफरेंस मिलेगा इस एग्जाम को पास करने के बाद। स्थानीय और राज्य के युवाओं को जो है उच्च शिक्षा का सीधा लाभ मिलेगा। दूसरी बात, नियुक्तियों में सिर्फ और सिर्फ स्थानीय युवाओं को ही अवसर मिलेगा। जेट पास अभ्यर्थियों को प्रति माह पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे ताकि वो शोध कार्य व पढ़ाई को जारी रख सके। आगे देखिए, सहायक अध्यापकों की बहाली का सीधा लाभ मिलेगा। तीसरी बात, इससे युवाओं की जो है शोध कार्य में रिसर्च जो वर्क है उसमें काम मिलेगा। इसके अलावा पीएचडी करने में भी जो है इससे मदद मिलेगी, यानी कि इससे जो है पीएचडी पास पीएचडी करने में जो है इस एग्जाम को पास करने के बाद बेनिफिट मिलेगा। अब आगे देखिए जो इंपॉर्टेंट बात है, 2007 के बाद इसको कराया नहीं गया, अब सरकार के ऊपर है। अब ये एग्जाम होगा कब, देखिए मैं आपको बता देता हूं। ये एग्जाम अब जो है आपका, इतना तो मैं गारंटी देता हूं कि ये मार्च 2000, वेट ए मिनट में इसका चेंज कर लूं कलर पहले, तब आपको दिखेगा। देखिए ये एग्जाम जो है अब जब भी होगा मार्च अप्रैल 2025 के बाद ही होगा। क्यों? क्योंकि सरकार आई I mean mean, जो ऑफलाइन सेंटर वगैरह बनाएगी उसमें एग्जाम होता हुआ आपको दिखेगा मैट्रिक और इंटर का। तो ऐसे में मैट्रिक और इंटर के एग्जाम के बाद आपको ये एग्जामिनेशन देखने को मिलेगा। कौन सा एग्जामिनेशन? झारखंड टीचर एलिजिबिलिटी यानी कि जेट का एग्जाम। इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर आप बन सकते हो। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि वहां के खुद जो अलग-अलग कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं वो क्या बोल रहे हैं। देखिए 2007 के बाद जेट का आयोजन नहीं किया गया। देखिए 2007 में जब जेट का एक एग्जामिनेशन लिया गया था वो सीबीआई इंक्वायरी हुई थी, बहुत पेपर में घपला हुआ था, लोग पैसे देकर जो है बन गए थे असिस्टेंट प्रोफेसर। अब देखिए क्या बोला गया है, प्रतिवर्ष जो है रांची और अदर अदर जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पे हजारों युवाओं के द्वारा जो है मास्टर्स की डिग्री ली जा रही है। ऐसे में नेट का और जो पीएचडी जो है दो ही एक ऐसे विकल्प है जहां से आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। राज्य सरकार की ओर से जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राज्य सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वहां पर कुछ काम नहीं किया जा रहा है। अब देखिए आप नेट करोगे तो ऑब्वियसली वो सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है, तो ऐसे में यहाँ के युवाओं को रोजगार मिले, स्थानीय लोगों को रोजगार मिले, इसके लिए जेट का आयोजन यहाँ पे जरूरी है। अब देखिए, अब बोलोगे न्यूज़पेपर में इस तरह के तो हजारों जो है चीजें छपती है, याद रखिएगा न्यूज़पेपर में हजारों चीजें छपती है ना, तो विधानसभा में न्यूज़पेपर को लहराकर मुद्दा भी उठाया जाता है। आपने देखा होगा झारखंड के विधानसभा में मैंने कई बार प्रभात खबर के पन्नों को जो है नेताओं को जो है लहराते हुए देखा है। सरकार से सवाल पूछे जाते हैं, ऑब्वियसली सरकार के पक्ष के और विपक्ष के सभी लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो लोगों को मुद्दा मिलता है। आपको थैंकफुल होना चाहिए कि जर्नलिस्ट इस तरह की चीजें छाप रहे हैं। आगे देखिए, जेट के माध्यम से यहाँ के युवाओं को अलग से अवसर मिलेगा नियुक्तियों में, तो ये सारी बातें जो है बताई जा रही है। क्यों? ताकि जो है यहाँ के युवाओं के साथ जो है अन्याय नहीं हो, लोगों को बेनिफिट मिल पाए। इतनी बातों का याद रखिएगा। आप आगे देखिए, झारखंड में कुल कितनी यूनिवर्सिटी है उसका आपको जो है यहाँ पे जो है अंदाजा मिल जाएगा। रांची यूनिवर्सिटी, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, झारखंड रक्षा शक्ति यानी डिफेंस वाला जो आपका यूनिवर्सिटी है, बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रांची में, कोल्हान है, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी है, सिद्धू कानू मुर्मू दुमका में, नीलांबर पीताम्बर पलामू में है, नेशनल लॉ कॉलेज है, इसके अलावा झारखंड टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, विनोद बिहारी महतो यूनिवर्सिटी कोयलांचल धनबाद में है। तो इस तरह के जितने भी यूनिवर्सिटी से बच्चे पास करेंगे उनको बेनिफिट मिलेगा। तो झारखंड में जो भी जो लोग एक्चुअली अभी मास्टर्स कर रहे हैं, सेम वन टू थ्री में है, उनके लिए तो ये ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि आप मास्टर्स में अच्छा स्कोर कर लीजिए ताकि फ्यूचर में ये आपके काम में आए। मास्टर्स करोगे तो डेफिनेटली आगे चलकर जो है आप इसका फायदा ले पाओगे। तो ये बातें मैंने आपको बता दी है। किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो, आपको डाउट अगर आपका रहता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और एक और बात, आप जेट का जो पेपर है वो किस सब्जेक्ट से देंगे वो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। जेट अगर आपका इंग्लिश से है तो इंग्लिश लिखिएगा, अगर आपका मैथ्स है तो मैथ्स लिखिएगा, अगर एजुकेशन है तो एजुकेशन लिखिएगा। ठीक है, जो लोग एमएड कर चुके हैं एमएड एजुकेशन से, वो एजुकेशन के लिए भी एग्जामिनेशन दे सकते हैं। एजुकेशन का एक अलग से पेपर होता है। तो एमएड जिन लोगों ने बीएड के बाद एमएड नहीं किया है, पीजी कर रखा है, तो एमएड भी कर लीजिए। और अगर आप ओबीसी एससी एसटी से आते हैं तो उनके लिए तो झारखंड में स्कॉलरशिप भी है, तो उसका भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। बाय द वे, ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए देवघर झारखंड से बना रहा था। आप इस वीडियो को कहां से वॉच कर रहे थे नीचे कमेंट करके आप लोग बताएंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, कोई और इसमें डेवलपमेंट आती है इस न्यूज़ में तो आपके साथ साझा की जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you so much.